इतने कच्चे गाउ किसी के काम के नहीं होते जिन्हें समय भर देता है। इरदय में किसी का चित्र लगाना हो तो पहले कील घड़ानी पड़ती है। आप जितना कम अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं, उतनी ही जोड से आप अपने मुह का इस्तेमाल करते हैं। महान बनने से पहले एक अच्छा इंसान बनना सीखें, आपकी अच्छाई ही आपको महान बना देगी। इतनी सिद्धत से चाहा जाए तो पत्थर भी अपने हो जाते हैं, एक खुदा न जाने ये मिट्टी का इंसान इतना मगरूर क्यूं होता है। अपने पास कितने सारे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, काम कितने आएंगे, वो महत्तपुर्ण है। आर तो वो सबक है, जो आपको बहतर होने का मोका देगी। रोना बंद करो और अपनी तकलीफों से खुद लड़ना सीखो, क्योंकि साथ देने वाले भी समसान से आगे नहीं जाते। तु खास है मेरे लिए, आम नहीं, गहराई बहुत है रिस्ते में, पर कोई नाम नहीं। बेहद की चाहत किसे है, मेरा तो बस इतना हक रहने देना, कि तुम्हारा हाल पूछ सकूँ। हर लड़की को गलत नजर से देखने वालूं, उपर वाला तुम्हें चांद सी बेटी दे। रो रो कर खुद मर जाने से बहतर है, हस हस कर दुनिया को मार दो। पुराने दिनों में घर में अजीब रिष्टा था, दरवाजे आपस में गले लगते थे, अब तो दरवाजा भी अकेला हो गया है। उम्र बारी है, पर ख्वाहिसें सारी है, ख्वाहिसों के आगे अक्सर उम्र हारी है। तिन्हें निबाना होता है, वो आखिरी सांस तक साथ निबाते हैं। गलत को गलत कहेने की क्षमता नहीं है, तो आपकी प्रतिबा व्यर्थ है। डबल रोल करने वाला इंसान, आखिर में एक भी रोल करने के काबिल नहीं रहता। महबबत कितनी रंगीन है, किसी से सुनकर देखिए, महबबत कितनी संगीन है, किसी से करके देखिए। दिलों के बंदन में दूरिया नहीं गिनते, जहां इसक हो, वहां मजबूरिया नहीं गिनते। रिष्टा चाहे कोई भी हो, मन से होना चाहिए, मतलब से नहीं। बगवान सिर्फ वहां नहीं, जहां हम प्रार्तना करते हैं, बगवान वहां भी है, जहां हम गुनाह करते हैं। रेल की तरह गुजर तो कोई भी सकता है, इंतजार में पटरी की तरह पड़े रेना ही असल इसक है। सही वक्त पर सही बात समझने वाला और गलत वक्त पर सही बात को समझाने वाला बहुत ही मुश्किल चे मिलता है और ऐसा कोई मिले तो उन्हें संभाल कर रखना। हर कश्ट तुम्हें एक संदेश देता है और यही संदेश तुम्हारा जीवन बदल सकता है। तुम बस अपने आप से कभी मत हरना, फिर तुम्हें कोई नहीं हरा सकता। चुप था, इसलिए की तमासा ना बने, वरना सो सो जवाब थे, तेरे एक एक सवाल के। अकिकत कुछ और होती है, हर हसने वाला इंसान खुश नहीं होता। वक्त और हालात सदा बदलते रहते हैं, लेकिन अच्छे रिष्टे और सच्चे दोस्त कभी नहीं बदलते। ध्यान रखना, कभी किसी के रूप का सुंदर्य और उसकी मीठी बोली आपका ध्यान भटका सकती है, पर अंतु किसी के हरदय को बांध कर रखने की सकती, सुंदर चरित्र में ही होती है। संबंदू की जड़ें यदि भावनाउं से जुड़ी हो, तो तूटना कठिन होगा, और यदि स्वार्थ से जुड़ी हो, तो टिकना मुश्किल। तूटा हुआ विश्वास और छूटा हुआ बचपन दोबारा नहीं लोटेंगे। पूरी दुनिया को जीत सकते हैं संसार से और जीता हुआ भी हार जाते हैं अहेंकार से। औरत को फंसाया नहीं बसाया जाता है, अच्छे मर्दू की बस यही पहचान होती है। कोशिश ये करना जनाब कि आपकी सिकायत कोई अपने रब से ना करे। बुरा वक्त भी क्या कमाल होता है साहिब, जी-जी करने वाले भी तू-तू करने लगते हैं। स्त्री, सरलबासा में कहूं तो स्त्री यानी अगरबत्ती, जिसमें आग भी है, धीरज भी है, सहन सीलता भी है और अपने आप से परिवार को सुंगंदित करने की ताकत भी है। अगर तुने मुझे हजारों में चुना है, तो सुन, हम भी तुम्हें लाखों की बीड में खोने नहीं देंगे। वो जो अच्छाई करने में बहुत ज्यादा व्यस्त है, स्वयम अच्छा होने के लिए समय कभी नहीं निकाल पाता। इंसान नहीं बोलता, उसके दिन बोलते हैं जनाब, जब दिन नहीं बोलते, तो इंसान लाक बोले, मगर कोई नहीं सुनता। जब दिल में प्रेम हो और साथ देने वाला सच्छा जीवन साथी हो, तो हर वनवास काटा जा सकता है। वक्त निकल जाने के बाद कद्र की जाए, तो कद्र नहीं अपसौश कहलाता है। अंतरमन में संगर्स और मुश्कुराता हुआ चहरा यही जीवन का स्रेष्ट अभिनए है। जो मुझको जिन्दा जला रहे हैं, वो बेख खबर हैं कि मेरी जंजीर दीरे दीरे पिगल रही है। आपके सही होने से सामने वाला गलत नहीं हो सकता। सब्द और सौच दूरियां बढ़ा देते हैं क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते और कभी समझा नहीं पाते। माप बार-बार कीजिये, लेकिन विश्वास सिर्फ और सिर्फ एक बार कीजिये। अहेंकार भी आवशक है जब बातें अधिकार, चरित्र, एवन सम्मान की हो। इच्छाएं उतनी ही रखें कि उन्हें पूरा करने के लिए अपना आत्म सम्मान गिर्वी ना रखना पड़े। मिले हुए समय को ही अच्छा बनाएं, अगर अच्छे समय की राह देखेंगे तो पूरा जीवन कम पड़ जाएगा। अगर जिन्दगी में सुकून चाहते हो, तो फोकस अपने काम पर करो, लोगों की बातों पर नहीं। मैं सब जानता हूँ, यही सोच इंसान को कुए का मेंडग बना देती है। जहर से असरदार होने से कुछ नहीं होता, खुदा भी बेताब होना चाहिए, आप से मिलने के लिए। हम सब एक दूसरे के बिना कुछ नहीं है, यही रिष्टों की खूब शूरती है। कास, यादें रेत होती, मुठी से निकल जाती, मैं पेरु से उड़ा देता। के लिए सही होगा, वक्त के साथ चलना कोई जरूरी नहीं, सच के साथ चलिए, एक दिन वक्त आपके साथ चलेगा, प्रेम यदि पक्का हो, तो विवाद चाहे कितना भी गहरा हो, संबंद सेस रह जाता है, जिन्दगी जीने के लिए बनी थी, हमने सोचने में गुजार द अब तो होने लगे, बच्चे भी परिंदू की तरह, साथ रहते हैं, बड़े होते हैं, और उड़ जाते हैं, किस्मत के दर्वाजे पर सर पीटने से बहतर है, अपने कर्मू से वो दूफान पेदा करें, जो दर्वाजे को तोड़ दे, मदूर संबंद केवल बोले गए सब्दों पर आधारित नहीं होते, बलकि व्यक्त की गई वाउनाओं को समझने पर भी निर्वर करते हैं, आसा और विश्वास कभी गलत नहीं होते, बस ये हम पर निर्वर करता है, कि हमने आसा किस से की और विश्वास किस पर गिया, जो दिलू में सिखवे और जुबान पर सिकायते कम रखते हैं, वो लोग हर रिष्टा निवाने का दम रखते हैं.